सट्वीर जी बताएंगे कुछ इसके बारे में यह है रजनिगंदा रजनिगंदा की सीड निकाला जा रहा है अब भी सीजन है रजनिगंदा को लगाने का और यह सारे लोग देखें यहां से लगा निकाल के सीड को और कहीं दूसरी जाएंगा कि अब द्रेक्शन के लिए निकाल लेंगे लगाएंगे तो अभी बताएंगे सट भी इसके बारे में थोड़ा सा यह इसके बल्ब के बारे में यह क्या है और कब इससे लगाना चाहिए यह बल्ब बैस्का जो है अधर निकन्दा का वाइप पोस्पल्टी का अच्छ तो यह मतलब इसका जो आप सेल करते हैं क्या इसका फूल सेल करते हैं यह कैसे सेल करते हैं अच्छा जो इसमें स्टिक निकलती है तो क्या एक बार में यह की स्टिक निकलती है तो किया एक बार में यह की स्टिक निकलती है इसमें से एक बल्ब में से या कितनी स्टिक निकलती कि यह टिंटे चार अठी है चार पाच तक निकल देनों है कि इसमें मार्च अपर salvा कि झ्लाव नजदीक से दिखागें अधीयन अई प्रजीन गंता एक है ऐसे बीज सीड सब्सक्राइब बड़ है main innovation company बन जाता कि हम पूर्ज कैस्तर्म किसाने लिए क्या बैनिफिट है इस सथbrand यह आप यह क्या लागत है इसकी परिकर के लागत की बात करें है और क्या मुनाफ़ा बैसे लोकल मार्केट भी है जैसे मेरट गाजवा और दिल्ली इसकी होल्सेल मार्किट अब जाता है यह गए बंडल में किलो में जाता है एक बंडल में 24 होती है एक एक एकड़ में लगबग आप खर्चा अगर सोचें कोई किसान लगाना तो क्या खर्चा आजाता है एक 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 एकड़ में दीवां असपास सब मिला के एक लग है और क्या कितना उस्वेशन हो जाता है एक एक एकरण से दो तह उडार दो लाक क्याशिओ तीन आप के अंदर चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको दिखाएंगे रजनिगंदा का बीज और ये स्पाइक जो बता रहे थे अभी सत्बीर जी वो भी दिखाते है कैसे होते रजनिगंदा के स्पाइक ये देखें ये होता है रजनिगंदा कि अधने की शोँ हां कि उला हुआएंगे को चल्की मुआ हे है से झाल है दोग दोटे भी चल् yक Doosen कि जलुए टुब है qui मुद interven geometर मुआदा को की दिरे गाएंगे कि जलिल को क्यों शोदूदाएंगे